Find the missing term. देखो इस तरह के क्वेश्चन में नॉर्मली कॉमन सेंस का यूज करना होता है, simple अर्थमेटिक यूज करो। जैसे यहाँ पे 60 है और ये 61 है, इन दोनों को ऐड करो तो वैल्यू कितना आएगा 121, और इसका स्क्वायर रूट निकालोगे तो ये आएगा 11। इन दोनों को अगर आप ऐड करोगे तो ये कितना आएगा 100, और इसका स्क्वायर रूट कितना है 10, और इन दोनों का डिफरेंस किसके इक्वल है 1 के, जो आपको मिडिल में गिवन है। सिमिलरली अगर आप इन दोनों को ऐड करोगे तो वैल्यू कितना होगा 169। इन दोनों को आप ऐड करोगे तो वैल्यू कितना होगा 81। इसका स्क्वायर रूट 13 है और इसका स्क्वायर रूट 9 है, दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है 4 का। तो आपको क्लू मिल गया करना क्या है। इस दोनों को आप ऐड करो तो ये वैल्यू कितना आएगा 144। इस दोनों को ऐड करोगे तो वैल्यू कितना आएगा 49। इन दोनों का स्क्वायर रूट निकाल दो तो ये वैल्यू कितना आएगा 12 और ये वैल्यू कितना आएगा 7। दोनों का डिफरेंस कितना है 5। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2। तो thanks for watching the video.